जी जी।
ये इसके अंदर इम्प्लांट कर दिया।
जी सर जी।
बीस महीने बाद ये वाले सीप को जब खोलेंगे तो इसके अंदर से हमारे को इस हिसाब से दो, ये खोलते हुए थोड़ा टूट गया अभी, इस हिसाब से हमें ये दो हाफ राउंड मिलेंगे, जैसे कि ये है।
ये जो सर मेरा पूरा फार्म है, इसकी जो कैपेसिटी है सर पचास से पचपन हज़ार सीप की है सर ये। अगर खर्चे की बात करें सर, माल डाला जो कंस्ट्रक्शन वगैरह रेंटेड वगैरह, मेरे इस पर सर जो खर्चा आया तीस से पैंतीस लाख के अप्रोक्सीमेट मेरा सारा खर्चा आया हुआ है इसमें।
इतनी सी जगह में।
जी ज़्यादा तो नहीं कहूँगा, मेरा जितना उस पर कॉस्टिंग आई थी वो मैंने उससे रिकवर कर ली थी। जो देख देख रहा हूँ कम से कम इसमें डेढ़ से दो करोड़ मेरे इसमें profit भी हो गया था। जहाँ अगर हम pearl farming करते हैं तो सबसे मेन पॉइंट इसमें सर्जरी है। अगर हमारी सर्जरी सही नहीं हुई तो हमारा फार्मिंग करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है।
आपसे कोई जुड़ना चाहे उसके लिए आपसे कैसे संपर्क करें?
जी सर।
आप अपना नंबर दे दें तो अच्छा रहेगा।
जी सर।
तो आपके यहाँ पे अगर मीठा पानी है तभी आप इस खेती को करिएगा, खारे पानी के अंदर ये चीज़ सक्सेसफुल नहीं होगी।
नहीं, नहीं बिल्कुल नहीं सर।
राम राम भाइयों, क्या हाल चाल? साथियों, अगर आप खेती करके अच्छा मुनाफा कमाना चाहते हो लेकिन आपके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन नहीं है, तो आज हम एक ऐसे फार्म पे आए हैं जिसका बिजनेस मॉडल आप स्टडी करके अपने खेत में या घर के अंदर ही किसी भी छोटे हिस्से में ये वाली खेती करके लाखों कमा सकते हो, वो भी महीने के। जी हाँ साथियों, हम बात कर रहे हैं pearl farming यानी मोती की खेती की, और आपको pearl farming का पूरा बिजनेस मॉडल समझाने के लिए और कैसे ये फार्मिंग करी जा सकती है, इस चीज़ के लिए हम नॉर्थ इंडिया के सबसे बड़े मोती फार्म श्री पर्ल इंडस्ट्रीज में आए हैं। वीडियो थोड़ी लंबी होगी क्योंकि हम डिटेल के अंदर ए टू जेड सारी इंफॉर्मेशन कवर करने की कोशिश करेंगे, तो ज़्यादा देर ना करते हुए आइए आपको मोती की खेती कैसे की जाती है उसकी ए टू जेड जानकारी देते हैं। सबसे पहले फार्म के मालिक से मिलते हैं। राम राम जी, कैसे हैं?
नमस्कार सर। बढ़िया सर।
सबसे पहले तो आप अपने बारे में थोड़ा बताएं।
सर मेरा नाम अंकुश गिरी है, साथ में मेरे पार्टनर हैं मिस्टर मुकेश कुमार। सर, हम जी हम साथ में दोनों मिलकर इस फार्म को ऑपरेट कर रहे हैं।
मुकेश कुमार जी,
जो ये हमारा फार्म है ये गांव जनेश्वर पड़ता है।
आपने पढ़ाई में क्या कर रखा है जी?
पढ़ाई की बात करें सर, मैं 2012 में टेंथ पास आउट हुआ। उसके बाद मैंने 13 से लेकर 16 तक डिप्लोमा किया है। मैं जी सर, डिप्लोमा सर मैंने मैकाट्रॉनिक्स इंजीनियर में पास आउट किया है।
अच्छा, किस चीज़ में?
उसके बाद सर मैंने 16 से लेकर 17 के बीच में नोएडा में जॉब किया है सुब्रोज कंपनी में, एक से डेढ़ साल।
अच्छा जी, और वहाँ पे आप क्या पगार ले रहे थे?
सैलरी सर वहाँ पे मेरी तेरह चार चौदह हज़ार पड़ जाती थी, बस यह है कि वो सारा खर्चे में निकल जाता था।
अच्छा,
उसके बाद सर मैंने अपने लोकल में जो बिजली बोर्ड है उसमें कैशियर की पोस्ट पर मैंने काम किया है वहाँ पे डेढ़ से दो साल।
अच्छा। वहाँ पे आपकी क्या पगार थी?
वहाँ सर हम मेरे को बीस से बाईस हज़ार रुपये मिल जाते थे। यह है कि वहाँ से अच्छा था, पर यह है कि मैं उससे कुछ और अच्छा करना चाहता था।
अच्छा। तो 2017-18 में आपने वो नौकरी करी, वो छोड़ दी क्या?
जी जी, वो मैंने छोड़ दी थी। उसके बाद सर मैं 2019 में अपने खुद का सेटअप स्टार्ट किया।
2019 में आपने सबसे पहली बार मोती की खेती चालू करी, तो उसके लिए कुछ ट्रेनिंग व्रेनिंग भी ली आप?
जी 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 सर, जी जी। जो उसका इंस्टीट्यूट है सीफा, वहाँ से मैंने दो बार इसकी ट्रेनिंग ली है। उसके बाद मैंने अपना काम स्टार्ट किया है।
आज के टाइम पे कोई वीडियो देख के अप्लाई करना चाहे सीफा में ट्रेनिंग के लिए, तो उसका क्या प्रोसेस रहेगा?
जी। प्रोसेस का क्या है सर, इसकी जो साइट है सीफा की, उस पर इसके फॉर्म निकलते रहते हैं, उसको आप रेगुलरली चेक कीजिए। जब उसके फॉर्म निकलते हैं अप्लाई कर दीजिए।
हम्म।
दस से बारह हज़ार उसकी फ़ीस है, चार से पाँच दिन की वो ट्रेनिंग देते हैं।
अच्छा, रहना खाना सब वहाँ देते हैं वो लोग?
जी सर। नहीं सर, वो आपका अलग से है, वो सिर्फ फीस फीस जो आपकी ट्रेनिंग की है वो फीस आठ से बारह हज़ार रुपये है।
अच्छा, चलो हम लिंक्स डाल देंगे जो भी ट्रेनिंग का है।
हाँ।
अभी आपने 2019 के अंदर ये प्रोजेक्ट जो चालू करा, इसकी बात करते हैं।
जी। जी। 2019 में मैंने अपने घर से स्टार्ट किया, क्यों मेरे पास स्टार्टिंग में इतना पैसा नहीं था कि मैं इतना महंगा फार्म लगा सकूं, तो मैंने स्टार्टिंग अपने घर से स्टार्ट किया।
हम्म हम्म। अच्छा,
जैसे आप ये टैंक देख रहे हैं, ऐसा ऐसा मैंने घर पे एक टैंक बनाया हुआ था, ठीक है।
ठीक है।
उसमें मैंने अपनी पंद्रह सौ सीप डिप्लॉय की, तो जैसे मैंने माल डाला, छः महीने के अंदर मेरा टोटली सारा माल मर गया, सारा का सारा मर गया, ठीक है।
मर गए? ओह,
तो यह है कि मैं डिसअपॉइंट नहीं हूँ उस चीज़ से, करना है तो यही करना है, कि दूसरा कुछ नहीं करना है, पूरी ज़िंदगी से मैं खपानी है, ठीक है।
अच्छा।
जब मेरा माल मर गया तो मैंने उसके बाद दोबारा माल डाला अपना, ठीक है। माल डालने के बाद यह है कि मेरा वो अच्छा सर्वाइव कर गया। उसमें मैंने सेम जितने टैंक की कैपेसिटी थी पंद्रह सौ, जी पंद्रह सौ डाले मैंने, ठीक है।
दूसरी बार कितना माल डाला? 1500 ही और डाले। ठीक है।
उसमें यह है कि मेरे को फिफ्टी से सिक्सटी के बीच में आउटपुट मिल गई थी। यह आउटपुट जैसे आप बात करते हैं, जैसे मैंने इसमें डाले हैं पंद्रह सौ पीस डाले हैं, पंद्रह सौ में से अगर फिफ्टी परसेंट की बात करें तो मेरे को उसमें से पाँच साढ़े छः सौ सात सौ के करीब आउटपुट मेरी आ गई थी, मेरी सीप इतनी बच गई थी उसमें से।
आउटपुट मिल गई थी मतलब? हाँ। अच्छा, अगर 1500 डाली है तो 600 700 आपके सीप बच गए थे।
जी। जी जी, सात छः सौ सात सौ के बीच में मेरे को और जी सर जी।
तो उसमें आपके कितने मोती सेल हो पाए?
मोती की तो स्टार्टिंग में बात करते हैं सर, देखो स्टार्टिंग में इतनी जानकारी नहीं थी कि माल अब ब्रोकरों को ही देना पड़ा है, अब डायरेक्ट किसी को दे नहीं सकते थे, ठीक है।
हम्म।
तो उसमें यह है कि मेरा मोती एक मोती सौ से लेकर एक सौ बीस तीस रुपये के बीच में चला गया था।
अच्छा, तो उसमें कुछ बचा पाए आप पैसा?
जी। हाँ, यह है कि ज़्यादा तो नहीं कहूँगा, मेरा जितना उस पर कॉस्टिंग आई थी वो मैंने उससे रिकवर कर ली थी, या कि कुछ मेरा उसमें से profit भी हो गया था।
अच्छा, उतना हो गया था जितनी नौकरी में कर रहे थे? नहीं।
नहीं सर, उतना तो नहीं कह सकते, पर यह है कि जी।
ठीक है। नहीं, जो है सच्चाई दिखाओ, क्योंकि ना यूट्यूब पे मोती फार्मिंग, pearl farming को ऐसा बना देते हैं कि यार करोड़ों रुपए कमा दिए।
जी। जी जी।
ये रियलिटी है, सिर्फ पहली बार में होगा नहीं, बिना ट्रेनिंग के होगा नहीं।
नहीं सब
तो आपने पहली बार डाला 1500 के 1500 मर गए, दूसरी बार डाला उसमें आपका ब्रेकिंग पॉइंट से ऊपर हो गया और थोड़ा बहुत आपका
जी। को फिफ्टी परसेंट जी। हाँ, यह है कि स्टार्टिंग का देखो सर, कोई भी BUSINESS करते हैं स्टार्टिंग में ये मत सोचो कि आप उनको उसमें से profit मिलेगा।
हम्म।
स्टार्टिंग का तो ये है कि आपको सिर्फ सीखने का ही साल है।
ठीक है।
जी सर।
आपको दूसरी बार जब लगाया थोड़ा बहुत profit हुआ, उसके बाद क्या किया आपने?
जी, उसके बाद सर मैंने एक अपना प्रोजेक्ट लगाया करनाल में।
अच्छा।
जी, वहाँ पर मैंने ऐसे ऐसे जो टैंक देख रहे हैं, ऐसे ऐसे मैंने वहाँ पे चार टैंक लगाए अपने।
उसमें क्या रहा आपका?
उसमें सर मेरे को एक बात कहे तो जितना मैंने लगाया था उसमें से मेरे को बहुत अच्छा profit मिला, ठीक।
हुआ?
हाँ, बहुत अच्छा profit हुआ सर, जैसे मैंने मेहनत की थी उसको मेरे को रिजल्ट भी मिला, ठीक है।
अच्छा। क्या रहा?
उसमें जैसे मैंने डाला था उसमें से सर मैंने चार टैंकों में से मेरे बारह से तेरह लाख का profit मेरे को बहुत बढ़िया profit हो गया था उसमें।
चार टैंक में बारह लाख का मुनाफा, टर्नओवर नहीं बोल रहे?
जी सर, जी। नहीं नहीं, मुनाफा सर मेरा इतना।
तो उसमें कितने मोती निकले थे?
उसमें सर मैंने जैसे एक टैंक की बात करें, एक टैंक में मैंने वहाँ पे डाले थे अपने पंद्रह सौ डाले थे, पंद्रह सौ में से मेरे को ये लगा लो जो आउटपुट आई थी मेरी सर वो सेवेंटी परसेंट के अप्रोक्सीमेट रही थी, ठीक है।
ठीक है।
तो मेरे को उसमें से लगाए तो अठारह सौ उन्नीस सौ के बीच में मोती मिल गए थे, ठीक है।
मोती मिल गए। और कितने रुपए में मोती बिका एक?
एक मोती मेरा सर 200 से 220 के बीच में, क्यों क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है रेट, तो है कि 200 से 220 के बीच में मेरा एक मोती।
अच्छा। मतलब आप मार्केटिंग भी अच्छे से कर पाए तीसरी बार जाके।
जी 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 सर, क्योंकि सर एक्सपीरियंस थोड़ा दो ढाई साल का एक्सपीरियंस हो गया था, ठीक है, तो उसके रिजल्ट से हम अच्छे तरीके से माल को अपने बेच पाए।
तो आप ठीक है। ठीक है।
जी सर।
तो वो चार टैंक में आपको खर्चा कितना आया था टोटल?
टैंक की बात करें सर, अगर एक टैंक की जैसे टैंक है इसकी बात करें तो अप्रोक्सीमेट इसका चालीस से पचास पचपन हज़ार के बीच में खर्चा आ जाएगा।
कंस्ट्रक्शन का, क्योंकि सीमेंट के हैं, ईंट बजरी रोडी सब महँगी हो रखी है।
जी सर, हाँ कंक्रीट है। जी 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 सर, जी सर,
तो ये आपका चार टैंक का खर्चा हो गया करीबन दो लाख।
जी
दो लाख आपका टैंक का खर्चा आ गया।
जी सर।
जगह आपकी ही थी करनाल में?
हाँ मेरी थी वहाँ पे, जैसे हमने वहाँ पे रेंट पे ली हुई थी एक तरीके से, तो था फ्रेंड ही, पर यह कि रेंट पे ली हुई थी एक तरीके।
अच्छा। तो दोस्ती यारी भाईचारे में आपने तो कुछ रेंट भी दे रहे थे।
हाँ हाँ भाईचारे में थी सर। हाँ रेंट भी था उसमें।
तो रेंट कितना था?
रेंट तो सर जैसे मतलब एक फैमिली था, रेंट तो है कि महीने का दस से बारह हज़ार हमारा रेंट चला है।
मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि बारह लाख, साढ़े बारह लाख profit करने के लिए आपका कुल मिला के खर्चा कितना हुआ?
जी। खर्चा तो अगर बात करें सर एक टैंक का जैसे मेरा खर्चा आता है आ गया था सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये खर्चा बैठ जाता है, ठीक, माल मिला के, माल वगैरह मिला के, ठीक।
एक टैंक का, सब कुछ मिला के। ठीक है, इसकी पूरी बाइफ्रिकेशन पे भी बात करेंगे।
जी जी
तो ये आपका करनाल में चार टैंक का सक्सेसफुल हो गया।
जी
उसके बाद आपने यहाँ पे क्या कर रखा है, ये कब करा है?
जी। ये सर जो मैंने इसमें माल कंस्ट्रक्शन तो लगा लो मेरी यहाँ से पिछले ईयर में 2021 में स्टार्ट हुई थी, ठीक है।
हम्म हम्म।
तो अब जनवरी में हमने इसमें जो अपना ये माल डाला हुआ है, जितने देख सकते हैं मेरा सारा माल दिसंबर और जनवरी में डाला हुआ है, अब इसको छः से सात महीने हो गए हैं, ठीक है सर।
ठीक है, क्या डायमेंशन है इसकी?
डायमेंशन सर आप अगर एट द एंड से देखें वहाँ से लेकर और ये जहाँ ग्रीन नेट लगा हुआ है यहाँ से लेकर इसकी पूरी लेंथ अप्रोक्सीमेट हंड्रेड फीट है सर।
हम्म
जी, लंबा चौड़ाई सर इसकी साठ फीट है।
अच्छा, सौ फीट इसकी लेंथ है और चौड़ाई? और इसमें कितने टैंक हैं आपके?
टैंक की बात करें एक लाइन में सर हमारे यहाँ छः टैंक हैं और ये ऐसे हमारी पांच रो हैं, तो इसमें हमारा जी सर तीस टैंक है सर हमारे।
अच्छा, तीस टैंक हो गए टोटल। ठीक है, और यहाँ पे आपका क्या एक्सपेक्टेड चल रहा है, कितने सीप हैं, कितने डाले हुए हैं इसमें आपने,
जी ये जो सर मेरा पूरा फार्म है, इसकी जो कैपेसिटी है सर पचास से पचपन हज़ार सीप की है सर ये।
और कितना आपको लग रहा है आप इसमें कमा लेंगे?
जो मेरे इसका टर्नओवर है सम, अगर मैं जो देख देख रहा हूँ कम से कम इसमें डेढ़ से दो करोड़ मेरे इसमें से आउटपुट आनी चाहिए सर इतनी।
दो से डेढ़ करोड़, डेढ़ से दो करोड़ आपका आउटपुट आएगा, जिसमें आपको कितना लगता है आप कितना मुनाफा कमा लेंगे खर्चे हटा के
डेढ़, जी जी सर, डेढ़ से दो करोड़। जी, खर्चा जो अगर खर्चे की बात करें सर, माल डाला जो कंस्ट्रक्शन वगैरह रेंटेड वगैरह, मेरे इस पर सर जो खर्चा आया तीस से पैंतीस लाख के अप्रोक्सीमेट मेरा सारा खर्चा आया हुआ है इसमें।
इतनी सी जगह में?
जी।
बहुत ही कमाल की बात कर रहे हो।
क्योंकि सर बात करें क्योंकि जो सारा है कंस्ट्रक्शन, अगर कच्चे पॉइंट की बात करें, कच्चे में सर थोड़ा कम रेट में हो जाता है, पर ये देखोगे पूरा कंक्रीट है, पूरा सीमेंटेड है, ज़मीन है पूरी रेंटेड पे है, तो तीस से पैंतीस लाख रुपए इस पर खर्चा हमारा आया हुआ है।
हम्म। अच्छा, तो थोड़ा अब नीचे की तरफ आते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि कोई छोटा किसान, जैसे आपने करा एक टैंक से चालू करना चाहे तो उसकी बात करते हैं, क्योंकि तीस चालीस लाख रुपए सबके कमाने की बस की बात भी नहीं है, मार्केटिंग करते करते टाइम लगता है।
जी सर। जी। जी सर। जी। जी सर। जी जी जी। जी। नहीं नहीं सर, जी जी जी।
ज़्यादातर लोग अभी यही रिसर्च कर रहे हैं कि pearl farming चालू करें तो छोटे में मिनिमम इन्वेस्टमेंट में कैसे चालू करें।
जी जी।
तो ये एक टैंक की बनवाने की कॉस्टिंग आपकी आ रही है पचास हज़ार की, ठीक है।
जी आ जाएगी इतनी सर।
इसके बाद और क्या-क्या खर्चा हुआ है इसमें?
खर्चा जैसे पचास हज़ार की सर हमारी कंस्ट्रक्शन का खर्चा आ जाएगा पूरा, ठीक है।
हो गया।
और जो एक सीप का हमारा एट द एंड तक जो कॉस्ट बनती है वो पैंतालीस से पचास रुपये बनती है।
अच्छा, तो ये सीप निकाल सकते हैं?
हाँ हाँ सर।
तो ये बेसिकली ये नेट है, ये नेट की क्या कॉस्टिंग पड़ती है?
जी सर। नेट की कॉस्टिंग देखो सर, आप अगर खुद से बनाते हो उसको, ठीक है, तो जो इसकी कॉस्टिंग पड़ जाती है चौदह से पंद्रह रुपये इसकी कॉस्टिंग पड़ जाती है आपको।
हम्म। अच्छा, ए नेट की, इस नेट के अंदर सात दूनी ये चौदह आ जाते हैं सीप।
जी सर। जी सर। जी।
सीप बेसिकली ये जीव है जो समुद्री जीव है, जिसकी आजकल फार्मिंग करी जा रही है इनलैंड, ऐसे तालाब के अंदर।
जी। जी जी। जी। जो इसको सर सीपी बोलेंगे, ठीक है।
इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं?
जो हमारे जो खारे पानी की होती है, जो समुद्र में पाई जाती है, उसको मोस्टर बोलेंगे।
अच्छा,
इस हाँ, इसको मसल्स बोल सकते हैं।
उसको ऑयस्टर बोलेंगे, इसको सीप बोलेंगे। ये बाहर कितनी देर रख सकता हूँ मैं, मर तो नहीं जाएगा?
बाहर तो सर जैसे अब थोड़ा गर्म मौसम है, ठीक है, तो यह है कि पाँच से दस मिनट ही रख सकते हैं।
हम्म। अच्छा,
मौसम सर्दी का है तो उस टाइम रख सकते हैं, ठीक है।
ठीक है।
जो अपने रूम टेम्परेचर है उस पर ही रहेगी, ज़्यादा देर बाहर निकालने में थोड़ा इसका मरने का खतरा बढ़ जाता है।
अच्छा, तो इसको अंदर ही रख देते हैं भाई, नुकसान ना हो तुम्हारा।
हाँ। जी जी। स्टार्टिंग की बात करें, टैंक बनाने से पहले तो सबसे पहले आप अपनी वाटर की टेस्टिंग कराइए कि आपको पता लगे कि आपने टैंक की कंस्ट्रक्शन करा लिया और आपका पानी आज जो फार्मिंग के लिए स्टेबल नहीं है, ठीक है।
अच्छा। अच्छा, क्या मीठा पानी चाहिए, कैसा पानी चाहिए?
मीठा पानी फ्रेश वाटर चाहिए, ठीक है।
अच्छा।
जो अपना सप्लाई का पानी होता है क्लोरीन वाला, वो पानी इसमें बिल्कुल नहीं चलेगा।
अच्छा।
जैसे नहर का आता है, ट्यूबवेल का आता है, वो पानी इसमें चल जाएगा।
हम्म
पर यह है कि जो सप्लाई का आता है कि उसमें पीछे से क्लोरीन होती है, वो पानी इसके लिए स्टेबल नहीं है, ठीक।
हम्म। तो मीठा पानी की ई सी टी डी एस का क्या वैल्यू रेंज क्या होनी चाहिए?
हाँ, टी डी एस बताते हैं सर, इसका हज़ार से नीचे होना चाहिए, ढाई सौ तीन सौ। जो मेरे पानी का सर टी डी एस है, यहाँ से ढाई सौ से तीन सौ के बीच में है।
हज़ार से नीचे। मतलब बहुत ही अच्छा पानी है।
हाँ बिल्कुल अच्छा पीने के लिए।
और पी पीएच क्या है?
पी एच सर इसका छः से आठ के बीच में रहना चाहिए।
छः से आठ के बीच में।
जी।
तो आपके यहाँ पे अगर मीठा पानी है और नहर का कोई पानी ऐसा मिलता हुआ है, तभी आप इस खेती को करिएगा।
जी।
खारे पानी के अंदर ये चीज़ सक्सेसफुल नहीं होगी, आप पैसा बर्बाद करेंगे, तुरंत ही मर जाएगी।
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं सर, अगर आप डिप्लो करोगे सारी सीप आपकी तुरंत मर जाएंगे। जी।
ठीक है, तो पानी की टेस्टिंग करवा ली, हमारा पानी मीठा है।
जी सर जी सर।
इसके बाद टैंक की कंस्ट्रक्शन होगी, उसका क्या रहेगा?
जी। कंस्ट्रक्शन का देख सर, जैसे आप देखोगे जो मेरे टैंक की ये लेंथ है सर, पंद्रह फीट इसकी लेंथ है और जो चौड़ाई है सर इसकी पाँच फीट है।
अच्छा।
ये अंदर अंदर होनी चाहिए, बाहर की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, अंदर से पाँच फीट होनी चाहिए ये।
ठीक है। हाँ हाँ। ठीक है, ये चार इंची की ईंट है।
हाँ चार इंची ये अपने हिसाब से करा सकते हैं, चार इंची भी करा लीजिए, नौ इंची भी करा लीजिए।
ठीक है। इसमें आपने ये ड्रेनेज का भी छोड़ रखा है।
हाँ हाँ ड्रेनेज का है सर ये। इसमें क्या करोगे, जैसे सर ये है ना, मैंने इसमें स्लोप दिया हुआ है, ये थोड़ा शंकु बोल देते हैं, जैसे शंकु टाइप हाँ ढलान है, क्योंकि जैसे सीप अपना वेस्ट निकालती है, अगर सीप ने वहाँ वेस्ट निकाला है, जैसे मैं वहाँ से ड्रेन करूँगा तो यह है कि पूरा पानी निकालने की मेरे को ज़रूरत नहीं है।
ठीक है, ढलान है।
अगर मैं आधा पानी भी निकालता हूँ, आधे पानी में भी मेरा पूरा कचरा बा, बाहर निकल जी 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 सर, जी।
बेसिकली साफ़ सफ़ाई करने में, मेंटेनेंस करने के लिए आप इसको ढलान देंगे और नीचे ये नाली का सिस्टम भी बना रखा है आपने।
जी सर, इसलिए। हाँ हाँ उस साइड से देखोगे आप सर, उस साइड मेन होल है, वहाँ से पानी इसका बाहर निकल जाएगा।
अच्छा, तो ड्रेनेज का भी पूरा कर रखा है।
जी सर, जी।
इसका पानी कितने टाइम बाद, क्या कैसे, कब कब बदलना पड़ता है?
पानी की बात सर ऐसा है, देखो जो हमारे पानी के पैरामीटर है, टीडीएस अमोनिया है, जो अलग अलग पैरामीटर है उसके हिसाब से हम पानी को चेंज करते हैं।
हम्म,
अगर जैसे अमोनिया अमोनिया बढ़ गया तब चेंज करेंगे।
अच्छा, अप्रॉक्सीमेटली एक महीने, दो महीने, हर डेढ़ महीने में तालाब का पानी ये पूरा चेंज करना है, जिसके लिए आप प्रॉपर प्लानिंग से अगर बनाओगे टैंक तो बहुत सहूलियत रहेगी और सक्सेस के रेट बढ़ जाएँगे।
टीडीएस हमारा हाँ एक से डेढ़ महीने के अंदर सर बद हाँ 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 चेंज करना होता है सर। जी। जी जी सर, ये बात ध्यान रखना आप, जैसे आप टैंक कराओगे ना रेडी, तो इसमें केमिकल की कोटिंग बहुत ज़रूरी है सर।
कौन से केमिकल की?
केमिकल जैसा अपना ये होता है ना वाटर प्रूफ। जी हाँ हाँ हाँ, क्योंकि सर अगर आपने एक बार इसमें माल डिप्लॉय कर दिया ना, उसके बाद हमारा टैंक लीक हो गया तो उसके बाद थोड़ी मुश्किल हो जाती है माल को दोबारा निकालना, टैंक की रिपेयर कराना, तो थोड़ी मुश्किल हो जाती है।
अच्छा, वाटर प्रूफ, बेसिकली पानी यहाँ से निकले ना। अच्छा। हम्म।
तो यही अच्छा हाँ हाँ।
एक बार अच्छे से टैंक बनाने में खर्चा कर लो, वाटर प्रूफ कर लो, लेप कर लो, अच्छे से सीमेंट का घोल मरवा लो कि पानी बाहर ना निकले।
जी जी सर। जी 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 जी। हाँ हाँ।
टैंक बनने के बाद आप ये सीप लेके आएँगे। हम्म, तो ये क्या है, ये इसी तरीके से आता है?
जी, ये इसी फॉर्म में आएगा सर ये।
ये कितने का पड़ता है?
ये सर इसकी जैसे ट्रैवलिंग की कॉस्ट पड़ जाती है अप्रोक्सीमेट ये छः से बारह रुपये हमें मिल जाती है। ये डिपेंड करता है कि कितनी दूर से आ रही है, तो उसमें ट्रैवलिंग का खर्चा।
अच्छा, आपने कितने की मंगाई थी?
सर ये हमारी पड़ जाती है दस से ग्यारह रुपये के बीच में पड़ जाती है।
एक सीप आपको दस से ग्यारह रुपए की पड़ जाती है।
दस से जी सर, जी जी।
इसको मसल भी बोलते हैं।
हाँ मसल्स बोल देते हैं इसको।
ठीक है, तो ये आ, ऐसे जीवित ही आती है?
हाँ जी, लाइफ में ज़िंदा आती है सर ये। अगर जब ये मरेगी तो अपना मुंह खोल लेगी ऐसे, अभी ज़िंदा है तो मुंह बंद रखेगी ऐसे।
ठीक है, तो ये सीप, अच्छा जिंदा है तो मुंह बंद है, मर गई तो मुंह खोल देगी, प्राण त्याग देगी अपने।
जी, मुंह खोल लेगी। जी सर, जी जी।
ठीक है, आपने ये कहाँ से मंगाई?
ये सर हमारी सूरत से भी आती है, कोलकाता से भी आती हैं, Maharashtra से भी आती हैं, औरंगाबाद से भी आती हैं, अलग अलग जगह से आती हैं सर।
अच्छा।
जी।
अच्छा, तो ये सीप आप लेके आ गए, एक के अंदर कितनी सीप मंगानी पड़ेंगी?
जी सर। एक टैंक के अंदर, जैसे एक टैंक की बात करूँ सर मैं, अगर मेरा कैपेसिटी है एक टैंक की पंद्रह सौ या तेरह सौ, ठीक है, तो उससे हमें कम से कम दो सौ से ढाई सौ एक्स्ट्रा मंगानी पड़ेंगी।
हम्म, अच्छा।
उसमें क्या सर, थोड़ा ट्रैवलिंग में थोड़ी मोर्टेलिटी हो जाती है, जैसे मैं बाहर से लेकर आया, मेरे को पंद्रह दिन के अंदर ट्रीटमेंट में रखनी पड़ेगी, कुछ मोर्टेलिटी उसमें भी हो जाती है।
हम्म, तो आपने सत्रह सौ सीप एक टैंक के हिसाब से मंगा ली।
तो हाँ जी सर, जी जी।
ठीक है, जिसकी कॉस्टिंग पड़ी दस से ग्यारह रुपये।
जी सर, दस से ग्यारह रुपये पड़ जाता
तो आपका खर्चा आ गया सत्रह हज़ार, अठारह हज़ार, ट्रांसपोर्ट मिला के बीस हज़ार।
हाँ सत्रह अठारह। जी जी सर।
बीस हज़ार का हमारा अब अगला खर्चा ये आएगा, पचास हज़ार टैंक का, बीस हज़ार रुपये हमारा सीप का।
जी सर। जी। जी सर।
सीप लाने के बाद क्या अगली हमारी प्रक्रिया रहती है?
जी। जैसे हम बाहर से सर सीप लेके आए, उसके बाद क्या है, इसके ऊपर पे अच्छे से जहाँ भी हमारा फार्म है अच्छे से फैला लेंगे।
ठीक है,
जो मरी हुई है या छोटा पीस है उसको निकाल देंगे, और जो हमारी ओके हैं, जो हमारी यूज़फुल है, उसको हम टैंक में डिप्लॉय कर देंगे।
ठीक है, डाल दिया हमने टैंक में।
जी, पानी पूरा नहीं भरना है, एक से डेढ़ फीट रखना है सिर्फ।
पहली बार जब कर रहे तो डेढ़ फीट पानी डाल के हमने सारे जीवित सीप को टैंक में डाल दिया।
हाँ, क्योंकि हाँ, क्योंकि एक दिन में सर तीन से चार बार पानी चेंज होता है, तो उसमें पूरा भरने की जरूरत नहीं है, एक से डेढ़ फीट रखेंगे सिर्फ।
अच्छा, डाल दिया। फिर
जी ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे सर, पंद्रह दिन तक कम से कम उसी पानी में रहेंगी वो, मतलब कि उसी इन्वायरमेंट में रहेंगी, क्योंकि बाहर से आती हैं तो उस क्लाइमेट में उसको डलने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए, कम से कम पंद्रह दिन को उसी क्लाइमेट, हाँ उसी क्लाइमेट में रखेंगे उसको।
हम्म, दो हफ्ते तक हमने उसी में रखा। ठीक है,
ठीक है। उसके बाद इसको सर्जरी के लिए प्रिपेयर करेंगे। ठीक है, हमने इसकी सर्जरी कर दी।
ठीक है।
सर्जरी सर्जरी की बात करें सर, जैसे ये हमारी सीप है, टूल की मदद से इसको खोला जाता है।
सर्जरी के क्या है थोड़ा डिटेल में बताओ।
मुंह हमें इसका इतना ही खोलना है जितने में हम इसका न्यूक्लियस इम्प्लांट कर सके। हाँ जी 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 जी।
न्यूक्लियस इम्प्लांट कर सके तो बेसिकली हम इसके अंदर सर्जरी करके न्यूक्लियस इम्प्लांट कर रहे हैं।
ये देखिए जैसे न्यूक्लियस है सर ये।
ये न्यूक्लियस है, तो ये न्यूक्लियस है जो सर्जरी करके इसके अंदर डालना है।
जी जी ठीक है सर।
ठीक है, ये न्यूक्लियस की क्या कॉस्टिंग रहती है?
कॉस्टिंग सर ये जैसे हमारा है, ये सारा बाहर से मंगाया है, ठीक है, ऑस्ट्रेलियन है सारा।
हम्म,
इसकी कॉस्टिंग पड़ती है सर ये बारह से पंद्रह रुपए के बीच में आपको अवेलेबल हो जाएगा ये।
बारह से पंद्रह पर पीस।
जी, ये क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है आप किस क्वालिटी का ले रहे हो।
अच्छा, ये एक पीस न्यूक्लियस। अच्छा, ये अच्छी क्वालिटी है, बेस्ट क्वालिटी अगर आप ले रहे हैं, क्योंकि आप अपने तजुर्बे के हिसाब से बेस्ट वाली चीज़ ही बताओ।
हाँ बिल्कुल बेस्ट क्वालिटी इंडियन। जी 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 सर, सही
तो ये आपने न्यूक्लियस इसके अंदर डालना है, ये क्यों डालना है पहले तो ये भी बताओ।
जी। ये सर जैसे जैसे मैंने इसके अंदर इम्प्लांट किया सर, ये मैंने इसके अंदर डाल दिया, ठीक है, तो ये यही सर एक तरीके से मोती का रूप लेगी।
हम्म, अच्छा, जो न्यूक्लियस है यही आगे जाके मोती बन जाएगा, अगर ये नहीं डाला तो ये सीप के अंदर मोती नहीं मिलेगा आपको।
हाँ ये जी नहीं, इसके अंदर हमें डालना पड़ेगा ये, ठीक है। तो सीप एक तरीके से उसको इरिटेशन होगी, उस इरिटेशन से बचने के लिए सीप क्या है उसके ऊपर लेयर छोड़ देगी, जिसको हम नेकर बोलते हैं।
अच्छा, क्या बोलते हैं?
नेकर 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 जी, नेकर बोलते हैं।
नेकर।
उसकी कोटिंग करेगी उसके ऊपर, वो एक लॉन्ग प्रोसेस हो जाए बारह से आठ।
तो यही मोटा होता जाएगा और ये कोटिंग इसके ऊपर जमा होती जाएगी जो आगे मोती बन जाएगा।
हाँ यही मोटा होता है जी, मोती का रूप ले, जैसे मैंने सर ये रिंग डाली हुई है, ये एक तरीके से यही है।
अच्छा, ये तो घर की खेती है।
जी सर।
<laughs> ठीक है, तो ये न्यूक्लियस डाल दिया।
जी
सर्जरी के लिए कोई स्पेशलिस्ट चाहिए होता है, खुद ही करते हैं?
जी नहीं, सर्जरी के जैसे हम अपने टीम से कराते हैं, मेरे पास अपनी टीम है दस से पंद्रह लड़कों की, मेरी खुद की टीम है, उसको मैंने खुद ट्रेंड किया हुआ है।
अच्छा,
जहाँ अगर हम pearl farming करते हैं तो सबसे मेन पॉइंट इसमें सर्जरी है। अगर हमारी सर्जरी सही नहीं हुई तो हमारा फार्मिंग करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। इसलिए सर मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ सर्जरी का कि सर्जरी की कैसे जाती है।
ठीक है जी,
सबसे पहले जो हमारे टूल हैं देख लेते हैं, जैसे हमारे स्पैचुला बोलते हैं जिसको, ठीक है। सबसे पहले सर्जरी करने से पहले इस टूल को हम अच्छी तरीके से सैनिटाइज कर लेंगे कि कोई इन्फेक्शन वगैरह ना हो। तो इसको हल्के से ऐसे टच करेंगे, और हल्के से बिल्कुल इसको मुंह को हम खोल लेंगे,
अच्छा,
ठीक है। और ये खुलना इतना चाहिए जितने में हमारा न्यूक्लियस इम्प्लांट हो जाए। ज़्यादा मुंह खोलेंगे तो सीप हमारी मर जाएगी।
मर जाएगी। ठीक है,
बाकी ये प्रॉपर तरीका नहीं है, वो सर्जरी है, उसमें जो ट्रेनिंग होगी उसमें अच्छे से बताया जाएगा, ठीक है।
ठीक है जी,
उसके बाद हल्के से इसको हम ओपन करेंगे। उसके बाद ये ओपनर है, ओपनर को ऐसे डालेंगे और हल्का सा इसको ओपन कर देंगे हम।
ठीक है जी।
इसके बाद ये दूसरा ओपनर है, इसको हम इसके अंदर डालेंगे।
ये लकड़ी का जो है बना रखा है गिट्टी सी।
जी जी, लकड़ी का है, जी जी। उसके बाद क्या सर, ये देखो आप झिल्ली देखोगे इसकी, इसके अंदर तो हमारा न्यूक्लियस हवा में लटकता रह जाएगा, ठीक है।
अच्छा,
तो ये पानी निकालना बहुत ज़रूरी है।
पानी निकाल के हमने ये जो आपका इम्पोर्टेड न्यूक्लियस है ये इसके अंदर इम्प्लांट कर दिया,
जी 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 सर, जी
ये डाल दिया आपने न्यूक्लियस।
जी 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 सर जी। एक ही साइड डलेगा और एक ऐसे ही दूसरी साइड डलेगा।
अच्छा, दो डलेंगे ये।
जी, दो डलेंगे
अच्छा, ये चला गया दूसरा वाला भी,
जी। और इसको हल्के से बिल्कुल प्यार से निकाल लेंगे जी, मुंह बंद।
और ये अपने आप मुंह बंद कर लेगी।
उसके बाद इसको एंटीबायोटिक में डाल लेंगे, ठीक है, जिससे अपने पेन वगैरह है वो इसको अच्छे से कवर कर ले।
अच्छा, ये एंटीबायोटिक वगैरह का क्या खर्चा आता है?
एंटीबायोटिक सर मार्केट में जैसे एमोक्सिलिन के कैप्सूल आते हैं, ये आपको जो पत्ता मिलता है दस कैप्सूल का, ये आपको पच्चीस से तीस रुपये में आसानी से अवेलेबल हो जाएगा मेडिसिन से
हाँ, ठीक है। अच्छा, ठीक है।
जी।
उसके बाद क्या प्रोसेस रहेगा?
उसके बाद सर हमें जैसे एंटीबायोटिक दे दिया हमने इसको, ठीक है, इसको कम से तीन से चार दिन के अंदर एंटीबायोटिक में ही रखना है, ठीक है, बिल्कुल टच नहीं करना है।
अच्छा,
उसके बाद क्या करेंगे, ठीक है, ये हमारा नेट बैग है, इसमें ऐसे करके एक एक सीप को हम डालेंगे, ठीक है।
अच्छा, हाँ, और फिर सील देंगे,
आप सिलाई कर सकते हो, स्टापलर कर सकते हो, जैसा आपको स्टेबल लगे उसके।
मतलब ये बाहर ना निकले।
हाँ, बाकी सर सीप अंदर रहती है, जैसे फीडिंग वगैरह करती है, आगे पीछे होती है, तो मोमेंट करती है, तो सीप सारी निकल के बाहर निकल जाएगी, जाली आपकी खाली हो जाएगी, टंक आपको खाली करना पड़ेगा, काम बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इससे अच्छा आप स्टापलर कर ले या सिलाई कर दे अच्छे से।
ठीक है। इसके बाद मेनली हमारा ये रहेगा कि 18 महीने तक ये जिंदा रहे, और अगर 50% भी जिंदा रह जाती हैं तो आप इसमें लाखों मुनाफा कमा सकते हैं एक टैंक से।
जी हाँ जी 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 सर, जी सर।
ठीक है, तो उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बताइए।
डिटेल में जैसे सर हमने सर्जरी करके उसका टैंक में डिप्लॉय कर दिया, सर्जरी के तीन से चार दिन तक इसको टच नहीं करना है, ठीक है।
डाल दिया, ठीक है।
चार दिन के बाद हम एक एक जाली उठा के देखेंगे जितनी सीप की मोर्टेलिटी हुई है, ठीक है, जो मतलब कोई सीप है जिसका हमने सर्जरी की है वो सर्जरी सहन नहीं कर सकी, कोई भी रीज़न हो सकते हैं मोर्टेलिटी के, वो अलग निकाल देंगे, जो हमारी लाइव सीप है उसको रखेंगे इसके अंदर, ठीक है।
हम्म, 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 हम्म। ठीक है।
उसके बाद नॉर्मली क्या है, इसकी देख रेख है और फीडिंग क्या है वो चलेगा।
हम्म।
मेंटेनेंस है, पानी ख़राब हो गया, पानी के पैरामीटर्स अप डाउन हो गए हैं, पानी ड्रेन कर दो।
फीड क्या रहती है इसकी?
फीड में सर जैसे हमारा एक ग्रीन एल्गी आती है वो यूज़ करते हैं इसमें कुछ।
अच्छा, तो ये जो एल्गी है ये फीड है इसकी?
जी जी, ये फाइटो जू प्लैंकटन क्रिएट होती है सर इसमें, ठीक है।
अच्छा जी,
इसके अंदर से जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो इनहेल करती है सीप।
अच्छा, तो इसमें क्या खर्चा आता है?
जी सर।
फाइकोप्लैंक्टन और जो एल्गी आपने बताई है, एल्गी बेसिकली काई है, है ना?
जी जी। जी काई है। अगर काई की बात करें कम से कम तीन से चार हज़ार टाइप की काई अवेलेबल होती है, जिसको हम एल्गी बोलते हैं।
हम कौन सी वाली इस्तेमाल करते हैं?
जी, इसमें हम स्पायरुलिना भी यूज़ करते हैं, ठीक है, और जो हमारा फाइटोप्लैंक्टन है जू प्लैंकटन है, वो हम जो फ़ीड डालते हैं उससे ही क्रिएट होगा वो।
जी। फ़ीड का खर्चा किस हिसाब से बैठता है एक टैंक?
जी, तो फीडिंग का खर्चा लगाए एक टैंक का हमारा कम से कम पंद्रह से बीस हज़ार के बीच में आ जाता है।
कितने टाइम का?
जैसे हम फ़र्स्ट क्रॉप लेते हैं। जी जी।
मतलब 18 महीने का। अच्छा, मैं बताना चाहूँगा एक बार और कि डालने के बाद हार्वेस्टिंग तक 18 महीने लग जाते हैं मोती तैयार होने में।
अठारह से बीस महीने का टाइम लग जाता है सर।
18 से 20 महीने लग जाते हैं।
जी जी। ये सर अप डाउन हो सकता है, ज़रूरी नहीं है, मैंने अठारह बताया, अठारह ही लगेंगे, थोड़ा एक दो महीना अप डाउन हो सकता है।
अच्छा, मौसम के हिसाब से आपने क्या खुराक दी है?
हाँ। जी जी।
तो इसके अंदर हमारा ये 18 से 20 महीने ले लेगा मोती बनने में, ठीक है।
जी जी सर।
अब हमने ज़्यादा कुछ नहीं देखना।
जी।
तो हमारे हुए थे पचास हज़ार टैंक के, बीस हज़ार हमारा मसल आई थी, जिसके बाद हमारा तीस हज़ार न्यूक्लियस का खर्चा आ जाएगा अगर आप अच्छी क्वालिटी का इंपोर्टेड वाला लगा रहे हैं, और हमारा बीस हज़ार फ़ीड का खर्चा आ जाएगा।
पूरे जी। जी।
तो कुल मिला के हमारा एक टैंक का एक लाख बीस हज़ार खर्चा आ जाएगा फ़र्स्ट टाइम के लिए, क्योंकि आपका अगली बार करेंगे तो टैंक की कंस्ट्रक्शन की तो आपकी कॉस्टिंग नहीं आएगी।
जी सर। हाँ, ये सर आपका जो आपका कंस्ट्रक्शन का है, आपका फ़र्स्ट टाइम रहेगा, उसके बाद आपने शिप डिप्लॉय करनी है और जो फीडिंग वगैरह का वो रहेगा, ये आपका सिर्फ फ़र्स्ट टाइम खर्चा है सर।
हाँ, तो उसके बाद जब दोबारा आप डालोगे तो उसमें खर्चा सिर्फ़ सत्तर से अस्सी हज़ार आएगा।
जी। जी जी जी। आपका सिर्फ माल डालो सर उसका, ये तो आपका फ़र्स्ट टाइम है, ये तो आपका लाइफ टाइम के लिए बन गया है।
तो ये मैं पूछना चाह रहा हूँ, सीप भी हमें दोबारा खरीदना पड़ेगा?
जी जी, एक सीप एक बार ही मोती देगी सर, उसके बाद ये डेड हो जाएगी, उसके बाद आपको नई सीप डालनी पड़ेगी।
अच्छा, तो इसमें हमारी कितनी प्रोडक्शन एक्सपेक्टेड है?
जी। प्रोडक्शन सर अगर हम इसे आउटपुट लगाए तो एक टैंक से हमें तीन साढ़े तीन लाख के आउटपुट आराम से मिल जाएगी, अगर हमारी सेवेंटी परसेंट आउटपुट हमें मिलती है।
सत्तर परसेंट बचने की उम्मीद है, तीस परसेंट मर जाएँगी। आपकी मरी है, आपके एक्सपीरियंस में इतनी मरी है।
जी सर, इतनी मोर्टेलिटी होती है। जी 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 सर।
तो हमारी पंद्रह सौ में से आप मान लो हजार सीप बच गए, और इसमें कितने मोती निकलेंगे?
जी जी। एक से सर दो मोती मिलेंगे आपको।
एक में से हमें दो मोती मिलेंगे।
जी सर, जी।
किस टाइप के मोती मिलेंगे?
ये सर आपके जो ये हाफ़ राउंड है, ये दिखा देता हूँ मैं आपको।
हम्म, क्योंकि इनमें भी क्वालिटीज होती है बहुत सारी।
जी, डिफरेंट क्वालिटी होती है, जैसे हम इम्प्लांट करते हैं, हाफ राउंड इम्प्लांट करते हैं इसके अंदर।
एक डिजाइनर आता है, हाफ राउंड इम्प्लांट करा, ये हाफ राउंड है।
जी, जैसे रिंग में यूज़ होते हैं। जी सर।
तो हमें 20 महीने मैक्सिमम के अंदर ये वाला मिल जाएगा, जिसे हाफ राउंड बोलते हैं, जैसा ये भाई की गुट्ठी में डाला हुआ है, ये रिंग के अंदर डाला हुआ है।
ये जी रिंग टाइप है
तो कुल मिला के 2000 मोती हाफ राउंड हमारे को एक में एक्सपेक्टेड है।
जी सर। जी। जी जी।
क्या इसमें कुछ कम ज़्यादा भी हो सकता है? आपके एक्सपीरियंस में 2000 निकले हैं?
नहीं, निकल जाते हैं सर। देखो अगर हम farming अच्छे हाँ, वहाँ पे मेरी अच्छी प्रोडक्शन आई थी सर, वहाँ पे सेवेंटी परसेंट मैंने वहाँ से गेन किया है।
आपके निकले थे जब आपने करनाल में किया? अच्छा, तो जैसा कि आप ये देख सकते हैं, 18 से 20 महीने बाद ये वाले सीप को जब खोलेंगे तो इसके अंदर से हमारे को इस हिसाब से दो, ये खोलते हुए थोड़ा टूट गया अभी, इस हिसाब से हमें ये दो हाफ राउंड मिलेंगे।
जी सर।
जैसे कि ये है, इनकी जो प्राइसिंग रहती है आप बता रहे थे, ये कैरेट के हिसाब से मिलता है।
जी। जी जी।
क्या कैरेट के हिसाब से रेट चल रहा है?
कैरेट ये सर चला जाता है सत्तर से अस्सी रुपये पर कैरेट ये चला जाता है।
सत्तर से अस्सी रुपए कैरेट।
पर कैरेट। जी सर।
अच्छा, और ये इसका कितने का मिलेगा ये, मतलब
कैरेट ये सर तीन चार कैरेट का होगा ये आराम से।
ये तीन से चार कैरेट का है।
जी जी जी।
तो ये वाला आप मान लीजिए दो सौ चालीस रुपए का है, इस हिसाब से बिकता है एक पीस।
जी। जी।
तो आपने
पर अगर बात की जाए सबसे पहले सर बात है क्वालिटी के ऊपर कि होनी चाहिए क्वालिटी। अगर सर कचरा बनाओगे तो सौ रुपये सौ रुपये का भी नहीं खरीदेगा कोई।
अच्छा मोती,
जी सौ का भी नहीं खरीदेगा कोई।
अच्छा
बात है सबसे अच्छी क्वालिटी। क्वालिटी होगी तो आपका तीन सौ का भी जाएगा, चार सौ का भी जाएगा, पाँच सौ तक का भी चले जाएगा।
तो अप्रोक्सीमेटली, अच्छा लैब टेस्टिंग, क्योंकि सुनार को ही बेचेंगे आप।
लैब टेस्टिंग होगी उसके बाद कैरेट के हिसाब से जाएगा सर। जी जी जी। ये सर बिल्कुल प्योर है, हंड्रेड वन परसेंट प्योर है।
अच्छा, क्वालिटी है तो आपका एक सीप ये दो सौ से ढाई सौ का गया, हम मान लेते हैं दो सौ का ही गया, तो आपकी कितनी प्रोडक्शन हुई थी?
जी बिल्कुल। जी जी जी।
दो हज़ार।
जी जी।
तो दो सौ के हिसाब से दो हज़ार की आपकी चार लाख हो गई।
जी जी।
तो आपका एक टैंक से चार लाख का रिवेन्यू जनरेट हुआ, जिसमें आपका खर्चा आया था एक लाख बीस हजार।
जी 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 जी।
तो इस हिसाब से आपका दो लाख अस्सी हजार profit है बीस महीने के अंदर।
जी। जी सर। देखो अगर मैं कोई काम कर रहा हूँ मेरे को उसके में profit है तो मेरे को भी लगेगा इस चीज़ को मेरे को एक्सपेंड करना चाहिए बड़े लेवल पे, और वही मैंने यहाँ पे किया है।
हम्म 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 हम्म।
जी। मोती के सर जैसे आप जो हम काम करते हैं, हम एमओपी पे भी काम करते हैं और जो हमारा इंडियन है डिजाइनर उस पर भी काम करते हैं।
अच्छा,
पर जो आज की मार्केट के हिसाब से देखा जाए सर, एमओपी की मार्केट में बहुत अच्छी डिमांड है। मेरा जो डाला हुआ है इसमें सारा एमओपी डाला हुआ है सर।
जो डिजाइनर वाला आपने उगा रखा है इसका क्या हिसाब है?
जी। डिजाइनर है सर, देखो इसका मार्केट में थोड़ी वैल्यू इसकी कम हो गई है। यह है कि सेल आउट होता है पर जिसके कंपेयर में करे इसकी अच्छी डिमांड है मार्केट में।
अच्छा,
और मैं फार्मर को यही सलाह दूंगा कि जो काम करे एमओपी के ऊपर ही करे।
क्योंकि हम भी यही वाला जानते हैं, डिजाइनर वाला आपको दिखा देते हैं।
जी। जी जी।
तो ये वाला जो सीप है इसको खोला था तो ये डिजाइनर निकला। ये डिजाइनर वाले का क्या है? ये वाला मैंने कम देखा है, मतलब मोती बोलता है तो मुझे यही समझ में आता है,
जी। हाँ हाँ देखो आज तक मोती की बात होती है तो माइंड में सिर्फ यही आती है, गोड़ होता है।
मोती मेरे को यही समझ में आता है। ये वाला अक्सर किसान करते हैं।
जी जी।
क्या सीन है ये डिजाइनर के बारे में बताओ, क्या यही प्रोडक्शन आती है, इसमें कितना पैसा बचता है, कितने का बिकता है?
दे, देखिए सर, डिजाइनर का सर बात अगर डिजाइनर की करें, प्रोसेसर सभी दोनों का सेम है, हाफ राउंड का और इसका बात आ जाती है इसकी जो हमारा एट द एंड जो माल बिकता है हमारा, उसके थोड़े जो सेलिंग प्राइस होता है उसमें थोड़ा अप डाउन हो जाता है।
हम्म,
जो हमारा एमओपी है उसकी मार्केट में एक अच्छी डिमांड है एज कंपेयर टू डिजाइनर।
ये कारीगर डिजाइन बनाते हैं।
जी जी। ये सारा काम हम सर खुद करते हैं, जैसे डिजाइन बनाते हैं खुद करते हैं, अपना इम्प्लांट करते हैं, सर्जरी करते हैं, सारा काम हमारा खुद का है।
हम्म, बहुत ही अच्छा थी, काफ़ी अच्छी जानकारी मिली। मेरे को नहीं लगता यूट्यूब में कोई भी ऐसी वीडियो देखी होगी जिसमें तरीके से करना सिखाया होगा। रेट रेट बता देते हैं सारे।
अच्छा।
यहाँ पे एक चीज़ और दिखा देते हैं आपको, आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये सीप खुला हुआ है। ये सीप हमने बाहर निकाला था और ये सीप थोड़ी देर बाहर रखा तो इसका मुंह खुल गया है। और आपको ऐसे देख के समझ नहीं आएगा कि ये जिंदा है या मरा हुआ है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, मैं इसको हल्का सा टच करूंगा ना तो ये दबक से अपना मुंह बंद कर लेगा।
ये देखें आप, ये मुंह बंद कर लिया इसने, मैंने जोर से ही हाथ मार दिया। तो ये जीवित चीज़ है और मर जाएगा तो इसका मुंह खुला हुआ मिल जाएगा आपको। उनको हमने रेगुलरली इसमें से हटा के निकालते रहना है। जैसे कि ये वाला भी आप देख सकते हैं, इसके अंदर कुछ हटा रखे हैं। वो हटाने ज़रूरी इसलिए है ताकि जो भी मरा हुआ है वो इन्फेक्शन बाकियों में ना फैला दे। तो यार बातें तो बड़ी सारी हो गई, जितना हम डिटेल में बता पाए एक यूट्यूब वीडियो के हिसाब से हमने बताने की पूरी कोशिश की भी। देखो आपको अगर वीडियो पसंद आई है सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को, ताकि कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव अगली बार जब हम डालें तो आप मिस ना करो। नोटिफिकेशन की घंटी दबा दोगे तो यूट्यूब मेरी नई वीडियो आते ही आपको बता देगा कि नई वीडियो आई है। दूसरा, वीडियो को लाइक कर दो ताकि हमारी जो ये मेहनत है उसको कुछ हमें प्रोत्साहन मिल जाए। साथियों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में जल्द ही। तब तक के लिए ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय जवान, जय किसान, राम राम।